तो हाँ भाई, कैसे हो सब? सब बढ़िया सबके जीवन में? तो आज किसको लेके आया ना, cytokinin को। वो Plant Hormone की जो सीरीज चल रही थी ना, auxin, gibberellic acid, cytokinin, abscisic acid, ये सब बवाल जो चीज़ें होती हैं उन सबको अपन देख रहे थे। तो आज cytokinin को देखते हैं। और सवाल तुम्हें पता ही है कहाँ से आएगा, कहाँ से, प्रीकर्सर से और वो उसके रोल से, क्योंकि वो वहीं पे घुमाएगा तुम्हें कि ये किसका रोल होता है, किसका ये वाला किसका रोल होता है, ऑप्शन वाइज तुम्हें फंसाएगा। ठीक, अब देखो cytokinin is also one of the basic hormone. हाँ सर बिल्कुल पढ़ा था अपन ने। अब इसमें पता दो वैरायटी होती हैं। कैसी दो वैरायटी? ये हार्मोन जो है ना एनिमल्स में भी मिलता है और प्लांट्स में भी मिलता है। तो अरे तो मतलब ऐसे नहीं, तो एनिमल्स में जो मिलता है ना इसको बोलते हैं काइनेटिन। अच्छा, और प्लांट्स में मिलता है तो जी आर टेन बोलते हैं। अच्छा जी आर टेन, ठीक हो तो ये कचू। अब देखो याद कैसे करना है ना, एनिमल्स क्या करते हैं, मोशन कर सकते हैं, हाँ जी काइनेटिक्स कर सकते हैं। प्लांट बेचारा एक ही जगह पर खड़ा है, हाँ तो एनिमल्स में क्या होता है ना, मोशन काइनेटिक्स लग सकती है, तो काइनेटिन। तो एनिमल्स में जो हार्मोन मिलता है cytokinin, उसको क्या बोलते हैं, काइनेटिन। और प्लांट्स में जी आर टेन. ये सिंपल सी चीज़ है, ठीक। अब डिस्कवरी की बात करें, इसको डिस्कवर किया था स्कूग एंड मिलर ने। देखो ये सब पता एक मज़ा ही था उस समय। ऑक्सीजन एकदम से वो भाई साहब वो पता नहीं उनने देखा कि प्लांट बेंड हो रहा था तो उनने वो बोल दिया डार्विन चाचा ने, वो थे ना बाप बेटे, हाँ फ्रांसिस डार्विन और चार्ल्स डार्विन, उनने ऑक्सीजन की खोज कर दी। हाँ फिर ऐसे ही वो आए थे, वो, वो राइस वाला प्लांट एकदम से बहुत ज़्यादा बढ़ गया था तो जिब्रेलिक एसिड की खोज हो गई। ऐसे ही cytokinin भी होगा। cytokinin को किया था स्कूग एंड मिलर ने। अच्छा ये दो साइंटिस्ट हैं, अच्छा स्कूग एंड मिलर, ये काम कर रहे थे टिश्यू कल्चर पे। अच्छा टिश्यू कल्चर क्या होता है सर? अरे यार कुछ सेल्स होती हैं जिनका अपन सेल से टिश्यू, टिश्यू से ऑर्गन, ऐसे चलता है ना प्रोसेस। हाँ तो सेल, सेल्स अपन सेल को कल्चर करते हैं ताकि टिश्यू बनाए। अच्छा तो ये टी-, तो टिश्यू कल्चर पे काम कर रहे थे। कौन से भैया टिश्यू कल्चर पे? तो टोबैको स्टेम जो होती है ना, हाँ टोबैको की स्टेम, उस पर ये लोग काम कर रहे थे। कौन? स्कूग एंड मिलर। अब हुआ क्या, देखो हुआ क्या, बहुत मज़ा आएगा। इन्होंने क्या किया, टोबैको का प्लांट से उसकी स्टेम की जो पिथ वाली सेल्स होती हैं, सर जी पिथ क्या होता है, एनाटॉमी में पढ़ोगे, अंदर वाला जो पार्ट होता है बीच में स्टील के पास, उसको बोलते हैं पिथ। अच्छा तो उन्होंने पिथ सेल्स ली, how pith sales ली, उसके ऊपर कुछ ऑक्सीजन डाल दिया। ये एक बाउल लिया, उसमें कुछ पिथ सेल डाल दी, किसकी, टोबैको प्लांट की, और कुछ ऑक्सीजन डाल दिया उसके ऊपर। अच्छा, और, और इन्होंने क्या किया था, और इन्होंने साथ में उसके ऊपर ईस्ट का एक्सट्रैक्ट भी डाल दिया। अच्छा एनसीईआरटी लिखती है प्लस समथिंग एल्स। और जैसे ही ये सब चीज़ें इनने डाली तो क्या इनने एक चीज़ देखी कि चीकू जी तो सेल डिवीजन प्रमोट कर रहा है, मतलब ऐसा कुछ उसमें केमिकल चला गया जिससे सेल डिवीजन हो रही है और फटाफट सेल डिवीजन हो रही है इन पिथ सेल्स की। तो उन्होंने क्या क्या डाला, या एक तो ईस्ट का एक्सट्रैक्ट डाला था, फिर कोकोनट वाला पानी डाल दिया, अच्छा, और वस्कुलर टिश्यू का एक्सट्रैक्ट डाला। जब ये तीनों चीज़ें इन्होंने इस बाउल में डाली, ये भाई साइंटिस्ट लोग करते रहते हैं, नहीं सोचने का नहीं कि अपन नहीं कर रहा है, समझ रहा हूँ, जो लिखा है मैं वही बता रहा हूँ। तो इससे देखा कि सेल डिवीजन प्रमोट हो गया। अब ये चीज़ समझ नहीं पाए कि यार ऐसा हुआ तो हुआ क्यों, लेकिन फिर उन्होंने इसको नाम कुछ नहीं दिया था कि अब ये प्लांट से निकला था तो इनने बोले जी आर टेन होएगा। अच्छा जी आर टेन, फिर cytokinin तो बाद में आया।
मेन चीज़ क्या थी कि सेल डिवीजन प्रमोट हो गई। अच्छा, अब ये चीज़ उस, उस समय समझ में नहीं आई कि उन्होंने बोला जी क्या चक्कर है, एक का डबल कर रहा है जो, तो जैसे वो इक्कीस दिन में पैसे डबल हो रहा है ना, वैसे ही तो फटाफट डिवीजन हो रहा है। अच्छा, फिर इन्होंने क्या किया, देखो प्लांट्स में था, हाँ ये अपन प्लांट्स की बात कर रहे हैं, हाँ जी, तो प्लांट्स, प्लांट्स की बात चल रही है, तो लेटर इन्होंने क्या किया, एक जिया मेज नाम का मेज़ होती है, अच्छा मेज़ प्लांट और कोकोनट, उसमें से आइसोलेट कर दिया किसको, ये ऐसे मतलब हार्मोन को जो सेल डिवीजन प्रमोट कर रहा है, जिसको अपन CYTOKININ बोलते हैं। तो भाई प्लांट में इन्होंने आइसोलेट किया तो क्या बोला, जियाटिन, मैंने पहले भी बताया था। एनिमल में करते तो क्या बोलते हैं, काइनेटिन। अच्छा, और ये क्या है जियाटिन, नेचुरल प्लांट CYTOKININ, मतलब ऐसा हार्मोन जो क्या कर रहा है, सेल डिवीजन। अब तुम्हें एक चीज़ तो पता चल गई कि ये जो, जो CYTOKININ है वो क्या कराता है, सेल का डिवीजन कराता है, बिल्कुल। अब एनिमल्स में इन्होंने क्या किया ना, एनिमल्स में एक हेरिंग नाम की फिश होती है। अच्छा जी क्या होता है, <laughs> एक फिश मछली होती है हेरिंग नाम की, अच्छा फोटो डाल देंगे, हेरिंग फिश। इसके जो है ना स्पर्म के डीएनए से इन्होंने निकाल दिया भैया ये हार्मोन, बताओ CYTOKININ, और क्या बोला उसको, काइनेटिन, मतलब प्लांट था, मतलब एनिमल थी तो इसलिए काइनेटिन बोल दिया। अब तुम ये सोचो स्पर्म के डीएनए से कितनी मतलब फ्री फोकट बैठे होंगे, ढूंढ रहे होंगे कि क्या कुछ हो जाए, स्पर्म के डीएनए से क्या निकाल दिया, CYTOKININ, और उसको बोला क्या, काइनेटिन। क्यों? क्योंकि वो एनिमल में निकला था, ठीक है। अब प्रीकर्सर की बात करें, मैंने बोला था यहाँ से सवाल पूछता, प्रीकर्सर मतलब वही ये किसके बना होगा, तो ये होता है एडेनिन डेरिवेटिव। एडेनिन डेरिवेटिव, अरे न्यूक्लियोटाइड, हाँ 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 वही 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 nitrogenous base, adenine derivative, T R N A और D N A, D N A के मतलब जो डेरिवेटिव होता है ना, वो उसका प्रीकर्सर होता है। कौन, CYTOKININ. अच्छा, इसको और क्या बोलते हैं, एन सिक्स परफ्यूरल अमाइनोप्यूरिन, ये याद रख लेना। अच्छा, कभी कभी स्टेटमेंट में घुमाएगा ना वो तो ये डाल देगा कि which of the following is a derivative of N six furfuryl aminopurine. जी क्या होता है सर? <laughs> अरे कुछ नहीं होता, एन सिक्स फरफ्यूरल अमाइनोप्यूरिन मतलब वही नाइट्रोजनस बेस की बात कर रहा है। कौन से वाले, प्यूरिन डेरिवेटिव। अरे दो होते ना प्यूरिन डेरिवेटिव, एडेनिन और ग्वानिन, कुछ याद आ रहा है कि सब भूल गए, बायोमोलिक्यूल, ठीक। फिर साइट ऑफ सिंथेसिस, जैसे अपन ने ऑक्सिन को देखा कि भैया वो रूट और शूट टिप पे बनता था, हाँ जी, जिब्रेलिक एसिड इंटरनोड वाली रीजन पे बनता था, हाँ जी। ऐसी जो सी, सी, अपना ये कौन सा है CYTOKININ, वो कहाँ पे बनता है, शूट और रूट टिप पे। अच्छा, शूट की टिप पे और रूट की टिप पे, ये तो ऑक्सिन जैसा ही हो गया, बिल्कुल हो गया। फिर ये बनता है बड पे। अच्छा बड मतलब अरे जैसे कोई प्लांट है, हाँ वो ग्रो कर रहा है, अब ये छोटी सी बड निकल आती है तो उसको बड को ग्रोथ करानी ना आगे की तरफ, तो वहाँ पे भी कौन निकलता है, CYTOKININ. और फ्लावर, फ्रूट और एनसीडी सब जगह निकलेगा। क्यों? जहाँ जहाँ पे एक्टिव सेल डिवीजन होगा चीकू, जहाँ जहाँ पे एक्टिव सेल डिवीजन होगा वहाँ तुम्हें CYTOKININ जरूर मिलेगा। अच्छा, क्योंकि ये क्या करता है, सेल डिवीजन को प्रमोट करता है। अच्छा समझ गए, ठीक। अब बायो ऐसे इसकी खोज वगैरह कैसे की गई, तो भाई साहब इसकी खोज को मतलब बायो ऐसे वही हमें कंसंट्रेशन बताना था, रोल बताना था इस हार्मोन का, तो उसके लिए भी भैया तुम्हें दो से तीन इसके वो पढ़ना है। कौन, बायो ऐसे।
ये निबंध नहीं है, पहले भी बताया, ठीक, बायो ऐसे। इसमें सबसे पहला होता है डिले इन लीफ सेनेसेंस। अच्छा, ये हार्मोन क्या करता है ना, लीफ की सेनेसेंस, लीफ देखो, लीफ सेनेसेंस मतलब लीफ के गिरने का जो टाइम पीरियड होता है, झड़ने का, उसको डिले कर देता है, मतलब ताकि क्या हो, पत्ती ज़्यादा देर तक पेड़ से चिपकी रहे, चिपकी रहे मतलब लगी रहे। अच्छा, जितनी देर तक रहेगी उतने ज़्यादा फोटोसिंथेसिस करेगी। अब यहाँ से पता नीट में सवाल क्या पूछा था, हम्म, नीट में ये सवाल पूछा था कि which of the following hormone shows Rich Meng Lang effect. ये क्या होता है sir, Rich Meng Lang effect? अरे साइंटिस्ट के नाम पे है ये, इसको इनका नाम याद रखना, किनका, ये रिचमैंड लैंग इफेक्ट। अच्छा, ये कौन सा हार्मोन दिखाता है, cytokinin. इससे होता क्या है, पत्ती जो है ना वो देर तक, मतलब उसकी सेनेसेंस बहुत लेट होती है। सेनेसेंस मतलब वो मरती बहुत धीरे धीरे है। अच्छा, हम कैसे मान लें, तो भाई एक्सपेरिमेंट भी किया था इन्होंने, इन्होंने क्या किया, पत्ती ली, हाउ, अब नॉर्मली जो लीफ होती है वो कुछ टाइम के बाद क्या हो जाती है, मुरझा जाती है, ख़त्म हो जाती है, हाँ ग्रीनिश हो जाती है, मतलब वो येलोइश हो जाती है। इन्होंने क्या किया, cytokinin को अप्लाई कर दिया, और जैसे ही cytokinin को अप्लाई किया तो देखा ये तो वो, वो हो गया मिरेकल, मिरेकल, मिरेकल मतलब क्या, वो पत्ती जो है वो ज़्यादा देर तक जिंदा रही, अच्छा ज़्यादा टाइम तक लगी रही, जिंदा रही, अच्छा वो सिकुड़ी भी नहीं। तो cytokinin अप्लाई करने से क्या हुआ, लीफ सेनेसेंस जो है उसका टाइम पीरियड बढ़ गया, मतलब डिले हो गया ना लीफ का सेनेसेंस। अरे हाँ या ना भाई, हाँ। फिर दूसरा इन्होंने किया टोबैको पिथ कल्चर बायो ऐसे, जो अभी अपन देख के आए, टोबैको के प्लांट को लिया था, उसकी पिथ सेल्स निकालनी, पिथ सेल्स निकालने के बाद ऑक्सीजन उसके ऊपर फुसफुस कर दिया और कुछ ये चीज़ें डाल दी, जिससे क्या देखा कि आगे की लगी तो पिथ सेल फटाफट डिवाइड कर रही हैं। अच्छा, ये ये कौन सा बायो एसे था, टोबैको पिथ सेल बायो एसे। फिर आया तो सबसे मतलब तीसरा एक्साइज्ड रेडिश कॉटिलेडन बायो एसे। ये क्या होते भाई साहब, <laughs> नाम से ही समझ में नहीं आ रहा। रेडिश का नाम तो सुना है सर, रेडिश का नाम तो सुना है, वो जो खरगोश खाता है, हाँ हाँ <laughs> कॉटिलेडन। अब देख, रेडिश की कॉटिलेडन्स होती हैं सीड में, सीड की बात कर रहा हूँ, जैसे मान लो ये रेडिश की सीड है, हाउ उसमें होंगी कॉटिलेडन, हाउ. तो ये क्या करता है, ये हार्मोन cytokinin, अगर मैंने उस सीड पे जिससे रेडिश बनेगा भविष्य में, अरे रेडिश को तब तुम मिट्टी में लगाओगे उससे फिर रेडिश निकलेगा, हाँ जी, तो वो इसमें क्या करता है, इसका जो कॉटिलेडन है उसमें सेल डिवीजन को प्रमोट कर देता है। कौन, cytokinin. अरे अभी तक अपन ने मतलब मैक्सिमम रोल तो पढ़ ही ली है कि भाई सेल डिवीजन प्रमोट करेगा, कहाँ कहाँ पे करेगा, जहाँ जहाँ पे जरूरत है, जहाँ जहाँ पे एक्टिव सेल डिवीजन होता है। कहाँ पे होता है भैया, शूट की टिप पे, रूट की टिप पे, जो मतलब वो बड जहाँ से बन रही वहाँ से, फिर फ्लावर, फ्रूट एंड सीड, इन सब पे क्या है, डिवीजन कराना फटाफट, सेल डिवीजन। तो वहाँ पे कौन सा हार्मोन मिलेगा, cytokinin. अब इसके रोल और पढ़ लो और फिर तुम्हें पूरा क्लियर हो जाएगा। फिर एनसीईआरटी देख लेना एक जाके, और एक एक लाइन एनसीईआरटी की मिलेंगी। बस अब छोटे मोटे टाइप के अपने रोल और बचे हैं cytokinin के। और भैया अपन अभी तक चल रहे हैं तो मैंने सात ही सात रोल पढ़ाए हैं, सेवन सेवन, याद है? अपन ने ऑक्सिन देखा, जिब्रेलिक एसिड देखा, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट मैं बता रहा हूँ। अच्छा, और जहाँ से सवाल बनते हैं, ठीक।
सबसे पहला भैया प्रमोट करेगा डिवीजन इन यंग लीफ। हाँ यंग लीफ में फटाफट भैया काम ही क्या है, डिवीजन कराना है, प्यार कराना है, <laughs> तो डिवीजन कराएगा किसमें, यंग लीफ में। और अगर मान लो कोई ओल्ड लीफ है तो उसमें डिले कराएगा क्या, सेनेसेंस। हाँ याद है कि नहीं? हाँ। अब एक इंपॉर्टेंट सवाल यहाँ से भैया नीट में 2016 में सवाल पूछा है कि ऐसा कौन सा हार्मोन है जो क्लोरोप्लास्ट का डिवीजन कराता है। अब बच्चे को डिवीजन तो याद रहता है, लेकिन अगर उसने क्लोरोप्लास्ट लिख दिया तो याद रखना कि क्लोरोप्लास्ट में डिवीजन भी कौन कराता है, cyTOKINNIN. अच्छा अब तुमने भैया सेल साइकिल पढ़ी होगी, पढ़ी तो थी sir, G one S G two M कुछ होता था, तो जी टू फेज में सेल ऑर्गेनल्स भी डबल होते थे। अरे हाँ या ना भाई, तो जी टू फेज में क्लोरोप्लास्ट को कौन मल्टीप्लाई कराता है, cyTOKINNIN hormone, याद रख लेना ये चीज़, ठीक। फिर ये हाँ अब देखो ऑक्सिन का काम क्या होता था कि तुम ऊंचा ले जाओ, मतलब हाइट उसकी बढ़ाते जाओ प्लांट की, हाँ या ना, बिल्कुल होती थी। इस, इससे अब ये क्या करता है cyTOKINNIN, ये ओवरकम कर देता है एपिकल डोमिनेंस को। ये बोलता है कि भैया ब्रांचिंग भी जरूरी है, अच्छा ब्रांच भी निकालना जरूरी है, मतलब मान लो प्लांट सीधा सीधा ग्रो होता जा रहा है, कोई मतलब होएगा नहीं होगा। जैसी ही ब्रांचेस निकलेंगी पेड़ के पे, तो ब्रांचेस निकलने से क्या हो जाएगा भाई साहब, अरे जितनी ज़्यादा ब्रांचेस उतनी ज़्यादा पत्तियाँ, जितनी ज़्यादा पत्तियाँ उतनी ज़्यादा फोटोसिंथेसिस, जितनी ज़्यादा फोटोसिंथेसिस उतना ज़्यादा खाना, और जितना ज़्यादा खाना उतनी ज़्यादा एटीपी। अरे पूरी फोटोसिंथेसिस रेस्पिरेशन वाली साइकिल चलेंगी ना दिल से, याद आ रहा कुछ? <laughs> तो ये लिंक बनाना सीखो, ठीक। तो ये ओवरकम करता है किसको, एपिकल डोमिनेंस को, और प्लांट में ब्रांचिंग करा देगा, उसको घना कर देगा। अच्छा फिर अच्छा एक बात बताओ, वो एपिकल डोमिनेंस कौन कराता था, ऑक्सीजन। हाँ तो किसको ये कॉम्पीट कर रहा होगा, ऑक्सीजन को। समझ में आ रहा है, cyTOKINNIN किसके साथ कॉम्पीट करता है, हाइट के लिए, ऑक्सीजन के लिए, ऑक्सीजन से, ठीक। फिर it promote adventitious shoot formation. अब चलो एक और जगह पे मजा आएगा, क्यों? ऑक्सीजन क्या करता था, ऑक्सीजन क्या बनवाता था, एडवेंशियस रूट। अरे याद आ रहा है कि नहीं, मैंने बोला था रूटिंग इन स्टेम कटिंग, तुम बाहर से वो गुलाब की लेके आते हो डंडी और लगा देते हो तो भाई रूटिंग हो जाती, फिर फ्लावर आ जाते हैं, फिर फरवरी के महीने में काम हो जाता तुम्हारा। तो cyTOKINNIN क्या करता है, शूट बनवाता है। अच्छा मतलब दोनों ही हार्मोन डालने पड़ेंगे, तब क्या होगा, एक, एक रूट बनवा देगा ऑक्सीजन और एक शूट बनवा देगा cyTOKINNIN, और बढ़िया फ्लावरिंग हो जाएगी। हाँ सही कह रहे हो सर। तो शूट फॉर्मेशन कौन कर रहा है, एडवेंचर शूट फॉर्मेशन, cyTOKINNIN, ठीक है। फिर ये प्रमोट करता है लेटरल ब्रांच। हाँ भैया ब्रांचिंग करवाएगा, और किसको रोकेगा भैया, ज़्यादा ऊंचे मत हो तुम, ऊंचे होगे तो हवा में उड़ जाओगे, समझ रहे हो, तो ब्रांचिंग करवाएगा। फिर ये प्रिवेंट करता है लीफ के सेनेसेंस को, अभी अपन ने देखा था, डिले करेगा जितना ज़्यादा डिले हो सकता है, ताकि लीफ ज़्यादा देर तक मतलब सिकुड़े ना, सिकुड़े ना, सिकुड़े ना मतलब कि उसका सरफेस एरिया बराबर रहे, फोटोसिंथेसिस चलती रहे। अच्छा ठीक। फिर ये मोबिलाइज करता है food to leaf which delay leaf senescence. अब भाई तुम्हें सवाल देखो कैसा मिलेगा कि भाई ठीक है, मान लिया, तुम्हारे दिमाग में भी आनी चाहिए CYTOKINNIN जो है लीफ सेनेसेंस को प्रिवेंट करता है। कैसे करेगा प्रिवेंट? वो फूड उसको दे देगा। अब भाई कोई भी चीज़ अगर मरती है, अगर तुम उसको खाना दे देते हो तो वो जिंदा रह लेती थोड़ी देर और। वैसे ही लीफ है, अच्छा उसके पास फूड की कमी हुई तो वो लीफ मतलब सेनेसेंस की तरफ गई। अब इन्होंने क्या किया, CYTOKINNIN भाई साहब ने, बड़े अच्छे आदमी है देखो, मतलब कोई अगर इतना सा कर भी रहा ना तो भूलो मत कभी, ठीक। फिर it it mobilise food to leaf which delays leaf senescence. Leaf की सेनेसेंस को क्या कर देगा, डिले, ताकि वो पत्ती ज़्यादा देर तक जिंदा रहे। अच्छा, ये बहुत प्यारे प्यारे, तुम देखो ऑक्सीजन पड़ा था, उसका थोड़ा अपोजिट चल रहा है कि नहीं चल रहा अभी तक। ऑक्सीजन क्या करता था कि अच्छा पुरानी पत्ती है फटाफट गिरा दो, लेकिन CYTOKINNIN अरे यार ठीक है कोई बात नहीं, पुरानी हो गई तो क्या हुआ, है तो अपनी, उसको थोड़ा फुट दे देता है ताकि उसकी डिले हो जाए सेनेसेंस, लेकिन वो निपटेगी तो, क्योंकि ऑक्सीजन वहाँ से धक्का दे रहा होगा कि चलो हटो, लेकिन ये थोड़ा डिले करा देगा। कौन? CYTOKINNIN. और याद रखना ब्रांचिंग कौन कराता है? CYTOKINNIN. हाइट कौन बढ़ाता है? ऑक्सीजन। तो कितने प्यारे प्यारे रोल हैं यार। अच्छा, और फिर तुम्हें एक याद रखना है कि क्लोरोप्लास्ट को डबल भी कौन कराता है जी टू फेज में? CYTOKINNIN. अच्छा, अब देखो एक चीज़ मैं आपको बताऊं, ये क्या होता है ना, टिश्यू कल्चर, जैसे कोई साइंटिस्ट वगैरह हो या फिर पीजी वगैरह कर रहा हो बायोटेक से, तो उसको बहुत मज़ा आ रहा होगा। अब होता क्या ना, कैलस होती है। कैलस क्या होता है कि अनडिफरेंशिएटेड सेल्स। अच्छा, जिनका अपन लोग अनडिफरेंशिएटेड सेल मतलब ऐसी सेल जो कोई भी सेल बना सकती हैं। अच्छा हाँ, अपन क्या करते हैं, कैलस को लिया, कैलस को लिया मतलब सेल्स ली, उनका अपन कल्चर कर रहे हैं ताकि टिश्यू बना सकें, ठीक है। अब अगर मान लो ये ऑक्सीजन और CYTOKINNIN की कंसंट्रेशन पे सवाल पूछ सकता है वो, अगर पूछा, जैसे मान लो ऑक्सीजन और CYTOKINNIN दोनों मैंने बराबर डाल दिए तो क्या होगा, सर बढ़िया से प्लांट बनेगा। कैसे? क्योंकि ऑक्सीजन क्या बनवाता है, चीकू रूट बनवाता है, जड़ें बनवा देगा, और CYTOKINNIN क्या बनवाता है, शूट। अब तुमसे सवाल क्या पूछेगा, सवाल अगर नहीं भी पूछा तो एनसीईआरटी में एक जिक्र है इस चीज़ का कि यदि ऑक्सीजन की मात्रा ज़्यादा है, हाँ ऑक्सीजन की मात्रा ज़्यादा है तो क्या बनेंगे, तो रूट बनेंगे। कौन से रूट बनेंगे, एडवेंशियस रूट। अरे याद आ रहा है कि नहीं? हाँ देखो ये ऑक्सीजन बाय CYTOKINNIN है, यदि ऑक्सीजन ज़्यादा है तो क्या बनेंगे, एडवेंशियस रूट। अगर CYTOKINNIN ज़्यादा हो गया तो क्या बनेगा चीकू, शूट। बस ये इतनी सी चीज़ याद रखनी है। अब तुम्हारे दिमाग में एक चीज़ आ रही होगी कि भाई साहब ऑक्सीजन और CYTOKINNIN बढ़ेंगे कैसे, तो भैया तुम्हें हमने बताया था आर्टिफिशियल ऑक्सीजन और CYTOKINNIN. ऐसा CYTOKINNIN तो नहीं बताया, ऑक्सीजन तो बताया था। अरे हाँ ना भाई, ऑक्सीजन कौन था? अरे सर वो टू फोर डी करके एक था। हाँ चलो याद तो है, इतना तो याद है, टू फोर डी करके था। फिर इसमें तुम्हें याद रखना CYTOKINNIN में बाप, सर पिताजी को याद करना है, अरे नहीं नहीं
बड़ा हरामी हो बेटा।
नहीं बाप मतलब बेंजाइल अमाइनो प्यूरिन, इसका पूरा फुल फॉर्म है। अच्छा बेंजाइल अमाइनो प्यूरिन मतलब ये किसका डेरिवेटिव है चीकू, प्यूरिन। प्यूरिन मतलब अरे यार नाइट्रोजनस बेस, तभी तो अपन CYTOKINNIN को किसका डेरिवेटिव बोले थे, प्यूरिन डेरिवेटिव, एडेनिन डेरिवेटिव। याद आ रहा है कुछ? अरे सिंपल हो रहा है कि नहीं? कॉम्प्लेक्स नहीं करना अपने को, बस ये चीज़ें देखनी है। और पता मैं बोला हूँ दो से तीन बार देख ली ना तो अपने आप वो फील आ जाएगा। और फिर पेड़ों को देख लेना जाके कि भैया इसमें देखो ऑक्सीजन ज़्यादा है तो फटाफट देखो क्या हो रहा है, हाइट बढ़ रही है। कुछ होते हैं प्लांट्स जिसमें ऑक्सीजन की मात्रा ज़्यादा होती है तो हाइट तो बढ़ती जाती है, ब्रांचिंग बेचारी बहुत कम आती है। अच्छा याद आ <laughs> मज़ा आएगा, ठीक। अब अपन अगले लेक्चर में मिलते हैं जिसमें अपन इथाइलिन को देखेंगे और उसके साथ थोड़ी गुफ्तगू करेंगे, मस्ती करेंगे और फिर इस चैप्टर को एंड करेंगे। तो बस पढ़ाई करते रहो मस्ती से। All the very very best.